नमस्ते, मैं हूँ आपकी शुबरा टीचर और मैं आपको योकीजी में हिंदी पड़ाऊंगी तो आज हम कुछ हिंदी की कविता हैं सिखेंगे बच्चों क्या आप मेरे साथ हिंदी की कविता सिखने के लिए तयार हैं? तो बच्चों शुरू करें पहले कविता है करोना के उपर आप भी घाए मेरे साथ करोना, करोना, करोना से तुम डरोना सबको नमस्ते करोना करोना, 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 करोना से तुम डरोना किसी से हाथ मिलाओ ना, करोना, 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 करोना से तुम डरोना, सावुन से हाथ दोना, करोना, करोना, करोना से तुम डरोना जब भी घर से बाहर जाओ, हमेशा मास पहनोना, करोना, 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 करोना से तुम डरोना तो बच्चों, आपने कवीता ध्यान से सुनी, अब मैं कवीता धोराती हूँ, आप भी मेरे पीछे दोरा है, रिपीट आप्टर मिचल रेल करोना, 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 करोना से तुम डरोना सबको नमस्ते करोना, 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 करोना से तुम डरोना, इसी से हाथ मिलाओना करोना, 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 करोना से तुम डरोना साबुन से हाथ धोना, साबुन से हाथ धोना करोना, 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 करोना से तुम डरोना जब भी घर से बाहर जाओ, जब भी घर से बाहर जाओ हमेशा मास पहनो ना करो ना, करो ना, करो ना, करो ना से तुम डरो ना तो देखा बच्चों आपने, इस कविता के द्वारा हमें ये समझाता है कि हमें करोना से डरना नहीं है, वरकिन ये छुट-छुटी बातों को मान कर, करोना को दूर भगाना है तो ठीक है बच्चों, आप ये कविता को प्राक्टिस कीजेगा ठीक है घर बच्चों, अब हम एक दूसरी कविता भी सिखेंगे, जो है बारिश के उपर अब भी बारिश को हम उसम चल रहा है न बच्चों, तो आओ, आप भी मेरे साथ धोराओं बारिश आई चम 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 चम, चाता लेकर निकले हम, पैर फिसल गया गिर गये हम, नीचे चाता उपर हम तो देखा बच्चों आपने, आप ये रहे मेरे साथ धोराओं, आप भी मेरे साथ गाओं बच्चों बारिश आई चम चम चम, चाता लेकर निकले हम, पैर फिसल गया गिर गये हम, नीचे चाता उपर हम तो देखा बच्चों बारिश में फिसल के गिर गये, इसलिए आपको बारिश में निकलते वक्स आउदाने से चलना चाहिए तो आप सब ये बाते मानेंगी न बच्चों और इनकलता की घर में पैर्टिस करेंगे तो ठीक है बच्चों धन्यवाद फिर मिलेंगे